Hello friends, annapurna rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे चने का sattu. उसके लिए हमने लिए आधा किलो चने की दाल। आधा किलो इसको बोलते हैं, सवा सेर बोलते हैं, इसलिए आधा किलो थोड़ी सी ऊपर लिए मैंने, एक मुट्ठी ऊपर दाल ली है। तीन सौ ग्राम हमने चीनी ली है इसमें, चार सौ ग्राम हमने घी लिया है। और ये चने की दाल हम भुनी हुई लेके आए हैं तैयार, तो इसे हम मिक्सी के जार में डाल के पीस लेंगे और इसका एकदम आटा बना लेंगे पीस कर। और उसके बाद हम इसके फिर sattu का सामान तैयार करेंगे इसे। इसको हमें ज़्यादा बारीक भी नहीं करना होता है, थोड़ा मोटा मोटा ही पीसना होता है। जितना थोड़ा मोटा मोटा होता है उसका टेस्ट अच्छा लगता है खाने में और sattu देखने में भी अच्छा लगता है वो। ये sattu का औरतें अपने पति के लिए रखती है व्रत और ये sattu का प्रसाद बनाती है, इसलिए ये तीज काजली माता की तीज बोलते हैं इसे। और इसका काजली माता का व्रत रखते हैं इसके लिए। ये हमने तीन सौ ग्राम चीनी ली थी और हमने चार सौ ग्राम घी लिया है। इसमें सवा सौ सवा सेर गेहूँ में हम चने में हमारा इतना घी चले जाएगा। हमने वसुधारा घी लिया है। ये घी अच्छा आता है, इसलिए मैं यही यूज़ करती हूँ। ये देखिए, अब हम पीस लेंगे हमारे चने की दाल को। ये हमने पीस लिया मिक्सी के जार में डाल के, हम छलनी में डाल के छान लेंगे इसको। इसी तरह से हमें सारी चने की दाल पीस लेनी है और छलनी में डाल के छान लेनी है। एकदम आटा इसका निकाल लेना हमें छान कर, ताकि हमारी चने की दाल पीस कर एकदम छालनी से छान कर अच्छे से तैयार हो जाए। ये देखिए कितना अच्छा आटा पीसा गया इसका। अब हम थोड़ा सा गर्म कर लेंगे इसको। जो हमने चने की दाल पीस कर आटा बनाया था उसको थोड़ा हम गर्म करेंगे। हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना होता इसे, इसे हमें हल्का गर्म करेंगे ताकि हम जब इसे गर्म करके इसके अंदर चीनी और घी डालें तो अच्छे से मिक्स हो जाए और चीनी अंदर से अच्छे से घुल जाए इसके अंदर। इसलिए हमें थोड़ा हल्का गर्म करके इसके अंदर चीनी डालनी होती है, क्योंकि हमारी चने की दाल तो एकदम ठंडी होती है। हम रेडीमेड लेके आए हैं इसलिए। और आप चाहो तो चने की दाल को गर्म होके थोड़ा हल्का गर्म करके पीस लो तो भी चलता है। तो आप अगर इसको besan को गर्म नहीं करो तो भी ठीक है। मैंने तो चने की दाल गर्म नहीं किया, ऐसे ही पीस लिए, इसलिए इसे थोड़ा सा गर्म करना पड़ेगा। ये हमारा चने का आटा पीस कर तैयार और गर्म भी हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। चीनी डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तीन सौ ग्राम जो हमने चीनी रखी थी वो पूरी डाल देंगे इसमें। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
इसी तरह से हम एकदम अच्छे से मिक्स कर देंगे। वैसे चीनी मैंने छान कर ली है ताकि इसके अंदर पीस ऐसे गट्ठे जैसे नहीं हो चीनी के अंदर, इसलिए चीनी को हमने छलनी से छान लिया है। अब हम हाथ से अच्छी तरह मिक्स कर देंगे इसे। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद ही हमें इसमें घी डालना है। ये हमारे मिक्स हो चुका है, इसमें हम घी डाल देंगे। घी हमारा थोड़ा गर्म है, हमें घी थोड़ा गर्म ही डालना है ताकि अच्छे से अंदर मिक्स हो जाए। ये देखिए, ये थोड़ा और डालेंगे हम घी। हमें घी 400 ग्राम पूरा डाल देना है इसमें। अब हम फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद ही हम इसका सातू बनाएंगे। अच्छी तरह मिक्स करके इसके बाद में हमें जैसे सातू की जो शेप देनी है इसको दे देनी चाहिए। आप जैसी शेप चाहो दे सकते हो इसको। ये देखिए, ये अच्छे से लड्डू बन रहा है, इसका मतलब हमारा घी एकदम सही है इसमें। अब हम इसका सत्तू बनाएंगे। सत्तू मेन तो इसकी एक ही शेप आती है, इसी हिसाब से गोल गोल बनाते हैं इसको। ऐसे गोल गोल करके सत्तू क्या होता है, एक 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 जाने के व्रत के लिए जो प्रसाद तैयार करते हैं, इसके ऐसे दो सत्तू बनाते हैं गोल गोल। फिर इसके ऊपर ऐसे गोल छोटी बटड़ी बना के रखते हैं, जो मैं आपको दिखा रही हूँ अभी बनाकर। ये देखिए, ये इसी तरह से हमें सत्तू बनाना है। ये देखिए, ऐसे तरह हमें गोल गोल घुमाते जाना है हल्के हाथ से, हमें ज़्यादा दबा कर बनाने की ज़रूरत नहीं होती है इसको। ये देखिए, हमारा सत्तू कितना अच्छा बनकर तैयार है, besan ka sattu. इसी तरह से हमें एकदम हल्के हाथ से गोल गोल करना है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, शेप कितनी अच्छी लग रही है इसकी। सत्तू की मेन शेप, हर मेन तो ऐसा ही सत्तू बनाया जाता है पूजा में। इसे हम उठाकर प्लेट में रख देंगे। अब हम बनाएंगे दूसरा सत्तू। पहले हम छोटी बटड़ी बनाएंगे, इसके ऊपर रख के रखने के लिए आपको दिखाएंगे कैसे रखनी है हमें बनाकर। छोटी सी बटड़ी कैसे बनाते हैं इसकी गोल। हमारी बटड़ी भी साइडों से फटनी नहीं चाहिए, इसे एकदम गोल गोल शेप देनी चाहिए। ये हमने ऊपर रख दी इसके ऊपर बटड़ी, इसको बटड़ी बोलते हैं। और दोनों सत्तू बनकर तैयार है। अब हम इन्हें डेकोरेट करेंगे ड्राई फ्रूट से। ये देखिए, ये हमारे पास सत्तू बनकर तैयार है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे, लाइक, share और subscribe ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।